हिमाचल हाईकोर्ट में आज ओबरॉय ग्रुप के five star wild flower hall Chharabra को लेकर सुनवाई होगी। बीते शनिवार को राज्य सरकार ने कोर्ट के आदेशों का हवाला देते हुए वाइल्ड फ्लावर हॉल पर कब्जा कर लिया था, लेकिन दोपहर तक हाईकोर्ट ने सरकार के कब्जे के आदेश पर स्टे लगा दिया। आज इसी मामले में सुनवाई होनी है। हाईकोर्ट में होने वाली सुनवाई में आज तय होगा कि सरकार फाइव स्टार होटल पर कब्जा कर पाएगी या कोई कानूनी अड़चन होटल के पक्ष में मददगार साबित होगी। उधर इस मामले में मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि होटल सरकार की संपत्ति है और ये सरकार का दायित्व है कि इसे किसी भी तरह का नुकसान ना हो। मुख्यमंत्री ने कहा कि पिछले 22 वर्षों से इसकी लड़ाई लड़ी जा रही है और अब न्यायालय ने इस पर स्टे लगाकर हमारे हक में फैसला दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि ये राज्य की संपदा है और इस पर प्रदेशवासियों का अधिकार है।
प्रदेश की संपदा को किसी की भी प्रकार का नुकसान न हो, ये सरकार का पहला दायित्व बनता है। हमारी सरकार ने पिछले 22 साल से ये केस लड़, लड़ रहे हैं हम और हमने अच्छे वकील करके अच्छे तथ्यों को रखकर कोर्ट ने हमारे पक्ष में फैसला दिया। उसका टेक ओवर भी कर लिया, पोजीशन भी ले लिया। उसके बाद कोर्ट ने सुनवाई की और कोर्ट ने कहा कि आप उसको जो हमारे एग्जीक्यूशन ऑर्डर थे उसको स्टे कर दिया और उसकी तारीख 21 तारीख को लगी है। मेरा ये मानना है कि प्रदेश के पास सिर्फ पर्यटन है और हाइड्रो है और हाइड्रो में जो हमारे प्रदेश की हक मिलना चाहिए उसकी लड़ाई भी हमारी सरकार लड़ रही है। पर्यटन में जो चीज़ों का में हमारा हक बनता है वो हम अपना हक लेकर रहेंगे और ये लड़ाई कानूनी भी लड़ेंगे और राजनीतिक रूप से भी लड़ेंगे।
मुख्यमंत्री ने बताया कि ओबरॉय ग्रुप ने 120 करोड़ रुपए की देनदारी को चुकता नहीं किया है। उल्लेखनीय है कि वर्ष 1909 में लॉर्ड किचनर ने इंग्लैंड लौटने के बाद वाइल्ड फ्लावर हॉल को रॉबर्ट हॉड्स और उनकी पत्नी को बेच दिया था। 1925 में पुराने घर को ध्वस्त करने के बाद हॉड्स ने एक तीन मंजिला होटल बनवाया। आज़ादी के बाद होटल को भारत सरकार ने अपने कब्जे में ले लिया। 1971 तक ये इंडियन टूरिज्म के अंडर रहा। 1973 में इसे पर्यटन विकास निगम को दिया, जिसमें उन्नीस सौ तिरानवे तक वाइल्ड फ्लावर हॉल होटल चलाया गया। 5 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को शॉर्ट सर्किट से लकड़ी से बना होटल जलकर राख हो गया। इसके बाद सरकार ने ओबेरॉय ग्रुप के माध्यम से यहां होटल बनाया। शिमला से 15 किलोमीटर दूर छराबड़ा में ओबेरॉय समूह ने 22 एकड़ जमीन पर छियासी कमरों का फाइव स्टार होटल बनाया है।